हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत बड़ा काम करने जा रही हूँ। pencil cactus, जिसे आप कई नामों से जानते होंगे, सारे नाम मैं टाइटल में डाल दूँगी। तो आज मैं लगाऊँगी इसे छोटे छोटे पॉट में, जो कि मेरे घर में बहुत जगह लगा हुआ है ये, और मेरा ये फेवरेट प्लांट है, इसलिए कि बहुत कम केयर करना पड़ता है। और ऐसी जगह पे मैं इसे लगा देती हूँ जहाँ पर पानी की पहुँच कम है, पानी कम डालना पड़ता है, बाउंड्री वॉल हो गया या फिर ऐसे छोटे छोटे पॉट्स हो गए, या वहाँ पर भी लगा देती हूँ जहाँ पर ग्रीन रखने का मन तो करता है पर वहाँ पर केयर करना मुश्किल काम हो जाता है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर कितना ऊँचा बाउंड्री वॉल है और यहाँ पर प्लांट मैं रखना चाह रही थी, तो इसे मैं लगा देती हूँ तो ये जो है कुछ भी केयर नहीं करना पड़ता है और सालों साल ग्रीन दिखाई देता रहता है। कभी-कभी थोड़ा बहुत पानी डालना भी पड़ता है तो आ, किसी तरह से डल जाता है और आ, साल में दो एक दो बार प्रूनिंग कर देती हूँ तो सेप भी मेंटेन रहता है और जितना सेप इसका करती रहती हूँ उतना बुशी भी होता रहता है। और यहाँ पर देख रहे हैं बहुत थोड़ा सा सॉइल है इस पॉट में और इसकी हाइट देख रहे हैं। और देखिए यहाँ पर इसकी भी डेप्थ देखिए गमले की कितना कम है और कितना बुशी है यहाँ पर। शेड में भी चल जाता है और धूप में भी चल जाता है। बेसिकली वैसे तो ये सन लविंग प्लांट होता है, जितनी धूप में रखिए उतना अच्छा इसका कलर होता है, बिल्कुल रेड हो जाता है कलर, ऊपर की ओर बिल्कुल बुश की तरह दिखाई देता है। और छोटी-छोटी इसकी पत्तियाँ होती हैं, ऐसे लगता तो है सिर्फ डंडी है ये, लेकिन आ, अच्छा क्लाइमेट इसको देते हैं, पूरी धूप में रखते हैं तो रेड बिल्कुल हो जाता है ऊपर से और छोटी-छोटी पत्तियाँ भी दिखाई देती हैं। बिल्कुल स्टिक तरह दिखता है ये प्लांट, इस वजह से इसे pencil cactus भी कहा जाता है। तो आज मैं इसे जहाँ-जहाँ इन प्लांट्स की ग्रोथ ज़्यादा हो गई थी वहाँ से कटिंग करके निकाल रही हूँ और दूसरे पॉट में नए प्लांट बना रही हूँ। और जो पॉट का सिलेक्शन मैंने किया है वो भी बहुत छोटे-छोटे हैं, यानी बड़े गमले में तो ये चलता ही है, जितने बड़े गमले में लगाइए, ज़मीन में लगाइए, बिल्कुल ट्री जैसा बन जाता है। और जितने छोटे गमले में आपको लगाने के मन है उसमें भी आराम से चल जाता है। यहाँ तक कि मैं इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा करके रखती हूँ। हाँ, लेकिन आपको ये करना होगा कि एक प्लांट सिर्फ मत लगाइए, कटिंग कर कर के कई प्लांट इसको लगा दीजिए, पूरा गमला भर दीजिए और जैसे ही ग्रोथ ले ले उसके बाद फिर से प्रूनिंग कर दीजिए। ये तीन चार बार करिएगा तो प्लांट जो है बिल्कुल भूसी भी लगेगा और गमला बिल्कुल आपका भरा भरा दिखाई देगा। पेड़ में रखने से एक थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि प्लांट बिल्कुल ग्रीन दिखाई देता है लेकिन लेगी नहीं दिखाई देता है, इसकी ये खासियत है। और इसकी वैरायटी की बात करें तो मुझे तो नहीं लगता है इसकी कोई वैरायटी होती है। मुझे लगता है कि सिर्फ एक ऐसा यही प्लांट होगा जिसकी कोई वैरायटी नहीं होती होगी। होती भी होगी तो कॉमनली नोन नहीं लगता है, मतलब आ, कोई डिफरेंसेस नहीं दिखाई देता है। तो यानी होता भी होगा तो एक्सपर्ट ही बता सकते हैं। इस प्लांट के साथ आप काम कर रहे हो तो थोड़ा सा केयरफुल हो जाएं, क्योंकि जहाँ जहाँ ये कट लगता है वहाँ से मिल्क जैसा फ्लूइड निकलता है, जो कि थोड़ा पॉइजनस तो नहीं कह सकते हैं, होता भी है तो हमारे लिए उतना नुकसान नहीं करता है, पर जहाँ पर आपके हाथ में या फिंगर में लग जाए तो अच्छे से वहाँ वॉश कर लीजिए, आँख को टच मत करिए, स्किन को टच मत करिए। थोड़ा सा होता है तो उसे हमें केयर कर फुल होकर के करना चाहिए, बच्चों से थोड़ा सा दूर ही रखना चाहिए, पेट से थोड़ा दूर कर देना चाहिए। वैसे ये प्लांट काफ़ी सेफ़ है, कैक्टस होते हुए भी इसमें कोई कांटे नहीं होते हैं। नाम के लिए कैक्टस प्लांट भी कहलाता है, succulent plant भी कहलाता है। इसमें से मिल्क जैसा फ्रूट निकलता है, इस वजह से milk bush plant भी कहा जाता है। फिंगर की तरह स्टिक होती है इसमें बहुत सारे, इसलिए इसे finger tree भी कहा जाता है या finger plant भी कहा जाता है। कई ब्रांचेस होते हैं इसमें, इस वजह से इसे बारहसिंगा प्लांट भी कह देते हैं लोग। इतना हार्डी है कि आप कोई भी सॉइल में लगा दीजिए, हार्ड से हार्ड सॉइल में भी आराम से चलेगा, और अगर पोरस सॉइल लेते हैं तो भी अच्छे से चलता रहता है। इतना इजी ग्रो है कि आप कटिंग से कर दीजिए, छोटे से छोटी कटिंग को आप लगा दीजिएगा तो भी लग जाएगा। आ, बेबी प्लांट वैसे ये नहीं निकालता है, मतलब अगर आप एक रूट वाला प्लांट लगाते हैं तो रूट एक ही हमेशा रहेगा, पर उसमें ब्रांचेस बहुत निकल जाते हैं और उसके कटिंग को आप दूसरे जगह लगा देंगे तो दूसरा प्लांट तैयार कर देता है। जब नया प्लांट आप लगाते हैं कटिंग करके तो उसको थोड़ी दिन तक, लगभग एक मंथ तक शेड में रखिए, क्योंकि थोड़ा रूट जो है लेट से बनाता है, जल्दी इसमें से रूट नहीं निकलता है। कुछ लोग तो इसे मॉस्किटो रेपेलेंट प्लांट भी मानते हैं, ऐसा कहा जाता है कि इससे मॉस्किटो भागता है, तो मैंने तो नोटिस नहीं किया है वैसे। इसके साथ एक खासियत है कि ये थोड़ा पॉइजनस या रिस्की प्लांट होते हुए भी मेडिसिनल प्लांट होता है। बहुत सारी इसकी दवाइयाँ बनाई जाती है, खास करके हड्डियों के लिए या गठिया के लिए, चर्म रोग के लिए। लेकिन आप इसको अपने आप यूज़ कभी मत करिएगा, क्योंकि ये चीज़ सब चीज़ें जो है बिना डॉक्टर की सलाह के कुछ भी नहीं करना चाहिए। हम इसे एज ए सो प्लांट जाने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे इसकी एक और खासियत है कि ये एयर प्यूरीफायर प्लांट भी होता है। जहाँ पर ये काफ़ी बड़े-बड़े ट्री हो जाते हैं, काफ़ी बड़े मात्रा में लगा रहता है, वहाँ का एयर चेक किया जाता है तो काफ़ी अच्छा शुद्ध हवा वहाँ पर होता है। यानी हमें अपने घर के आसपास इसे काफ़ी मात्रा में लगाना चाहिए। और इस प्लांट के लिए ये भी कहा जाता है कि समर के मौसम में इसके आसपास जितने भी प्लांट होते हैं उसको भी ये ठंडक देता है, यानी कि उस प्लांट को मरने नहीं देता है। ये पेरेनियल प्लांट होता है, इस वजह से पूरे साल एक जैसा बना रहता है। ज़्यादातर हम कोई भी पेरेनियल प्लांट की जब बात करते हैं तो अपने वेदर में ही वो सही से चलता है, यानी गर्मी वाला है तो गर्मी में सही से चलता है, ठंड वाला है तो ठंड में सही से चलता है। लेकिन ये कोई भी वेदर हो, इसके लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कोई डिजीज़ लगने की इसमें कोई चांस ही नहीं होता है। अगर बहुत ज़्यादा आप वाटरिंग कर दिए तब थोड़ा ये ख़राब होने का डर रहता है। इतना कम डिमांडी प्लांट है कि इसमें अगर आप कोई फर्टिलाइज़र मत डालिए, कभी कुछ नहीं डिमांड करेगा। सिर्फ इसे पानी और सॉइल की रिक्वायरमेंट होती है। हाँ, अगर गमले में लगाते हैं तो जैसे सब प्लांट की केयर करते हैं, थोड़ा बहुत अगर कर देंगे तो इसके लिए बोनस हो जाता है। तो आपसे बातें करते करते मैंने कितने सारे पौधे लगा लिए। छोटे छोटे कटिंग है, काफ़ी टाइम लगा मुझे इसे करने में। आज मेरा पूरा दिन ये प्लांट की कटिंग और कटिंग लगाने में ही लगा है। काफ़ी पतले पतले स्टिक है, एक एक स्टिक लगाने में काफ़ी टाइम लग गया है। तो एक भी स्टिक फेंकने का मतलब है कि समझो कि आप एक प्लांट फेंक रहे हो। इस वजह से मैं सारे ही कटिंग को यूज़ करना चाह रही थी। आज का मिशन पूरा जल्दी होने के लिए मैंने इसमें सॉइल पहले ही से सब में डाल दिया है और पहले से ही इसमें पानी डाल दिया ताकि मिट्टी सॉफ्ट हो जाए, लगाने में इजी हो जाए। और पौधे लगाने से पहले सब में होल कर ले रही हूँ ताकि सीधा सीधा पौधे ऐसे रख दूँ और बाद में पूरा सॉइल को दबा दिया है एक साथ, तब थोड़ा लगाना इजी हो गया है। यहाँ पर मैं आपको कुछ प्लांट के क्लिप्स दिखा रही हूँ जो धूप में लगने पर कैसा ये दिखाई देता है। तो देखिए कितना रेड और कितना सुंदर लग रहा है ये। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ज़मीन में लगा हुआ है ये, और इसकी रंगत देखिए कितना चेंज है ये। और मेरे गमलों में जो लगे हुए हैं उसकी रौनक देखिए। तो दोनों अपनी अपनी जगह पे अलग लुक में दे रहा है, इस वजह से दोनों में कोई कमी नहीं है, क्योंकि मेरा भी प्लांट ग्रीन ज़्यादा है और हेल्दी तो दिखाई दे ही रहा है। यानी दोनों टाइप से लगाने पर प्लांट आपका सही से चलेगा। तो फ्रेंड्स, आज आप pencil cactus के बारे में कुछ अगर जाने हो, आपको अच्छा लगा हो, कुछ नई बातें जाने हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं आपके साथ दूसरे प्लांट के साथ दूसरे वीडियो में।